हलो एंड वेलकम टू पॉडकास नमबर फॉर जी एलए फेस्टू समबात तो दोस्तों आज बहुत मज़ा आने वाला है पिकोज हम बात करेंगे हैलोवीन की हलोवीन पिछले कुछ सालों में बहुत पॉपलर हो गया है और इस साल बहुत ही जोरो शोरो से मनाया गया हमारे फेस्टू में बच्चे बहुत दिन पहले से ही एकसाइटेट थे अपने लोग और अपने कॉस्टूम को लेकर फाइनल डे पर वो जब तयार होके निकले तो हमारे पास क्यूट क्यूट आविंजर्स थे ड्रैकुलास थे, मॉंस्टर्स थे, बैट वूमन्स थे और अट दे वर आल ड्रेस्ट पॉफेक्ली उनका हैर, उनका मेक अप, उनकी असेसरी इतनी सुन्दर थी कि दिखी रहा था कि मॉम्स और बच्चों ने बहुत एफ़र्ट डाला है अपने लुक को लेकर तो ये सारी भूतों के टोली अपनी सर्दार स्टेज करा करने धी लामा को लेकर साथ निकल पड़ी डियलेफ की गलियों पर ट्रिक और ट्रीट करने बहुत मॉम्स ने बच्चोn को इन्वाइट किया था अपने गर उनको इंटेटेन किया स्नैक सर्फ किये, रिफ्रेश्मेंट सर्फ किये, उनको क्यूट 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 क्यव्ट्स दिये पूजा और रितु तनीजा ने बहुत ही सुन्दर डेकॉरेशन्स कर रखी थी दे वर वेरी स्केरी मॉन्स्टर हैज और क्यूट क्यूट सैंविचेज मेड लाइक मॉन्स्टर फेस्ट बच्चों ने ये सारे स्नैक्स इंजॉय किये और फिर लास्ट में ये भूतों की टोली हमारी रामसे ब्रदर्स की लाइव मुवी पहुँच गई अबरोईस के घर पर वहाँ पे कलेक्टिवली सारी मॉम्स ने एक ग्रैंड लाविश फीस्ट होस्ट किया था हमारे पैतालों के शैतानों के लिए बच्चों ने बहुत सारे आफ फीस्ट को इंचॉय किया उन्होंने फोड़ोग्राप्स कीची और गाने गाए के फाइव की जो डिल फ पार्टी हुई उसको नूपर और प्योश बंसल ने होस्ट किया था नूपर ने बहुत ही स्केरी डेकुरेशन्स किये थे लाइफ स्केलेटन था वहाँ पर बहुत ही भूतिया म्यूजिक प्ले कर रहा था जिसने इवनिंग का मूट सेट कर दिया सिस्टर दिमॉन्टी केम फॉर स्टोरी तेलिंग टाइम और शे टोल्ड दे चिल्रन वाई हालोवीन इस सेलेब्रेड़ेट बच्चों ने केक काटा उन्होंने गाने गाए और डांस किया तो ओल इन ओल इस साल डिया लेफ के बच्चों ने बहुत ही मज़े किये हालोवीन पर इस साइनिंग आफ तवारी अपनी गंगन जे कि अजा मुष्चों ने मुष्चों ने रोगज है